सबी को रादी रादी मैं एसु सिंग और मेरे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं आपको नाल की डबली का लास स्टेप सिखाने जा रही हूँ अब तक मैंने आपको दो बार में नाल की डबली की स्टेप सिखाये थे पहला वन और टू सेक्ड स्टेप ने सिखाये था था आज हम सिखाएंगे 6 और 7 इसके साथ हमारी नालगे रपली का end हो जाएगा तो चलिए सिखाने से पहले मैं सभी से फिर हाँ जोड़कर विन्नम निवेदन करना चाहती हूँ कि मेरी चैनल को लाइब सब्सक्राइब शेर जरूर करें ताकि मैं आपके लिए और भी अच्छी धूलक बजाने की वीडियो लास दको मैं आपसे एक बत फिर कहना चाहती हूँ कि जिस तरह से मैंने आपके नालगे रपली को डिवाइडिशन करके सिखाया है बिल्कुल धीमे धीमे करके पहले एक स्टेप बात में बाकी स्टेप मैं क्यूं सिखाती हूँ ऐसा क्यूंकि आपको एक स्टेप अगर मैं सारे स्टेप आपको एक साथ बता दूँगी और आप एक साथ सारे स्टेप को जोड़ेंगे तो वो सारे स्टेप खराब हो जाएगे और आपकी धपली भी खराब हो जाएगी इसलिए मैं आपको एक एक करके स्टेप सिखाती हूँ ताकि आप को ये सीखने में आसानी होगी तो चलिए आज उसका last step सीखते हैं अब तक मैंने आपको step सिखाये थे देखें सबसे बड़े मैंने आपको step सिखाये थे यहां तक कितने step हुए यहां तक 1, 2, 3, 4, 5 1, 2, 3, 4, 5 मैंने आपको 5 तक step सिखाये थे नाल के रप्टी के मुझे किसी का कमेंट आये था कि मैंने आप दो धुलक से step सिखाते हैं तो मैं बहुत किरियर समझ में आता है मैंने भी कहा था वीडियो में कि धुलक को मैं आपको ऐसे करके या वैसे करके नहीं सिखाऊंगी क्योंकि कुछ से step ऐसे होते हैं जो 7 बजाए जाते हैं 7 बजाएंगे तो हम कैसे दिखाए पाएंगे आपको कि हम 7 कैसे बजा रहे हैं हमें 7 बजाना है या तो धुलक हम लिटा कर बजाएं दोनों साथ तो आपको समझ में नहीं आएगा इसलिए मैं दो डुबलाग रखती हूँ ताक कि आपको किलियर दिखाए पड़े तो चलिए स्टार्ट करते हैं और मैं आपको व्रुकल पास से दिखाऊंगी कि मैंने step कैसे बजाए हैं देखिए हमने क्या बजाया था हमने 5 तक end किया था आज हम बजाएंगे 6 और 7 हम बजाएंगे 6,7 6,7 6,7 यानि पहला खाली दूसरा साथ 6,7 6,7 6 खाली 7,7 1,2 1,7 2,3,4,5 ये तिनों अलग-अलग हैं फिर 6,7 6,7 6,7 अब हम इसके सारे step एक साथ देखते हैं कि कैसे बजाने हैं 1,2 3,4,5 6,7 1,2 3,4,5 6,7 6,7 अब हम इसको स्टार्टिंग करते हैं और कैसे बजाएंगे 1,2,3,4,5 6,7 1,2,3,4,5 6,7 1,2,3,4,5 6,7 1,2,3,4,5 6,7 आपके इनाल के दप्री के सारे step यहां तक के लिए रहें इसको मैं थोड़ा आपको step जल्दी बजा कर दिखाती हूँ कि आप अगर धप्री बजाएंगे तो कैसे बजाएंगे जब सारे step mix हो जाते हैं तो आपको पता भी नीचे लेगा कि आपने कब हाथ नीचे बजाया कब उपर जब सारे step mix हो जाते हैं हमने बजाया 1,2,3,4,5 6,7 1,2,3,4,5,6,7 1,2,3,4,5,6,7 1,2,3,4,5,6,7 हमाल step कहा end होता हा कि 6,7 पे इसकी बाद हम फिर डपली के स्टार्टिंग करते हैं यहीं से 1,2,3,4,5,6,7 1,2,3,4,5 6,7 1,2,3,4,5 6,7 आपको mix करने के लिए हर step पर हलका सा minus second से आपको फर्क छोड़ना पड़ेगा जब आप डपली बजाएंगे आपको इस step में कहीं भी कुछी भी प्रॉब्लम आए आप मुझे comment box द्वारा ज़रूर बताएं बाकी मुझे लगता नहीं आपको कोई प्रॉब्लम आएगी क्योंकि मैंने आपको तीन बार में डपली सिखाई है पहले सिर्फ 1,2 सिखाया था इसके बाद 3,4,5 आज सिर्फ 6,7 सिखाया है यानि कि 6,7 6,7 यहां डालके रप्णी का सार स्टेप एड हो जाते है 1,2,3,4,5,6,7 आप counting से बजाएंगे आपको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी किसी तरह की भी आपको को प्रॉब्लम आएग आप मुझे जरूर पूछें आज का स्टेप है आपका अब तक आपने यह स्टेप पीछले सीख लियो हूँ तो आज आप सिर्प सीखेंगे अब मैं आपको इसे जोलक लिटा कर थिकाती हूँ की स्टेप कैसे बजाने है देखे जब हम ढूलक के स्टार्टिंग करते हैं और इस धपने को लगाएंगे तो कैसे लगाएंगे आज मैं आपको इसी ठपली का एक बजन और सुनाओंगी सिर्फ उसकी एक करी देखे कि ठपली को आप कैसे मैचिक कर सकते हैं तो कहते हैं ये तीरे नज़ेरे हैं या कातिल निगाहें ये तीरे नज़ेरे हैं बनाती है जिसके भी दिल को निशाना उसे याद रहता नहीं ये जमाना उसे याद रहता नहीं ये जमाना ये तीरे नज़ेरे हैं या कातिल निगाहें ये तीरे नज़ेरे या कातिल निगाहें बनाती है जिसे भी दिल को निशाना उसे याद रहता नहीं ये जमाना तुम्हारी तडप का दर्द जो सहा है तुम्हारी तडप का दर्द जो सहा है उसी ने दिवानों से हस कर का है बनाता है जिसके भी दिल में ठिकाना उसे याद रहता नहीं ये जमाना उसे याद रहता नहीं ये जमाना ये तीरे नजर है या कातल निगाहें बनाता है जिसके भी दिल को निशाना उसे याद रहता नहीं ये जमाना उसे याद रहता नहीं ये जमाना बोलिव रिंदावन भिहारी लाले की जै तो कैसे लगा आपको ये बजन और ये बजन उसी धपली पर है जो मैंने आपको सिखाई है आज मैंने धपली का समापन किया है अगर आपको इस धपली को दुबारा भी देखना हो या सीखना हो या कोई स्टेप समझ में नहीं आयो आपको आप मुझे जरूर बता सकते हैं और ये बजन आपको कैसा लगा ये मुझे कमेट बहुत दौरा जरूर बताएं तो चलते हैं और विदाल होने से पहले आप से मैं फिर कहती हूँ कि आप सभी लोग मेरे चैनल को लाइब सब्सक्राइब शियर जरूर करें ताकि मैं आपके लिए हर बार एक नया भजन और एक नए स्टेप ढूलक के हमें सला सको तो चलते हैं और कहते हैं राधे राधे